जय हिंद दोस्तों, मैं जेपी चौधरी और आप देख रहे हैं YouTube channel service to saving guide. Service to saving guide में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि Freedom fighters यानी कि स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने भारत की आज़ादी की लड़ाई में भाग ली थी और प्रताड़ित हुए थे, उनको या फिर उनके परिवार को swantrata sainik samman yojna के तहत कितनी राशि pension के रूप में दी जाती है और कौन-कौन सी दूसरी सुविधाएँ भारत सरकार के द्वारा मुहैया कराई जाती है। यह सुनकर आप हैरान हो जाएँगे कि जितनी राशि pension के रूप में स्वतंत्रता सैनिक या फिर उनके परिवार को दी जाती है या फिर जो दूसरी सुविधाएँ स्वतंत्रता सैनिक या फिर उनके परिवार को भारत सरकार के द्वारा मुहैया कराई जाती है, ये इतनी pension की राशि और सुविधाएँ तो भारत सरकार के किसी सेवानिवृत्त कर्मचारी को भी नसीब नहीं होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप अंत तक देखिए, आपको कई सारे रोचक जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने मेरे channel service to saving guide को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, आप देख सकते हैं कि गृह मंत्रालय यानी कि होम मिनिस्ट्री के द्वारा राज्यसभा में ये पूरा ब्यौरा दिया गया है, पूरी जानकारी दी गई है और इसी के आधार पर मैं आपको बताने जा रहा हूँ। आप स्क्रीन पर भी देख सकते हैं जो प्रश्न पूछा गया था स्टार्ट क्वेश्चन के रूप में और उसके जवाब में जो पूरा ब्यौरा है उसे अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं, सबसे पहले बात करता हूं कि pension की, यानी कि कितनी राशि pension के रूप में दी जाती है। तो आप यहां देख सकते हैं स्वतंत्रता सेनानियों की श्रेणी पहला जो है कैटेगरी में बांटा हुआ है और पहले प्रति माह कितनी राशि pension के रूप में दी जाती थी और एक सात दो हज़ार इक्कीस से कितनी राशि pension के रूप में दी जा रही है। तो आप देख सकते हैं कि पूर्व अंडमान राजनीतिक कैदी यानी कि जो पॉलिटिकल प्रिजनर थे, पहले अंडमान में कैद थे, फिर या फिर उनके जो जीवन साथी हैं, स्पाउज हैं, उनको पहले तीस हज़ार रुपया pension के रूप में दी जाती थी, जिसे अब बढ़ा के अड़तीस हज़ार सात सौ रुपया कर दी गई है। और ब्रिटिश भारत से बाहर यातना झेलने वाले स्वतंत्रता सेनानी या फिर जीवन साथी को पहले अट्ठाईस हज़ार रुपया pension के रूप में दी जाती थी, जिसे बढ़ा के अब छत्तीस हज़ार एक सौ बीस रुपया कर दी गई है। और थर्ड कैटेगरी आप देख सकते हैं I N A Indian National Army सहित अन्य स्वतंत्रता सेनानी जो दूसरे कैटेगरी के स्वतंत्रता सेनानी हैं या फिर उनके स्पाउज है जिन्हें आप जीवन साथी कहते हैं, पहले छब्बीस हज़ार रुपये pension के रूप में दी जाती थी, जिसे बढ़ा के अब तैंतीस हज़ार पाँच सौ रुपये पाँच सौ रुपये कर दी गई है। और जो चौथे कैटेगरी आप देख रहे हैं कि आश्रित माता पिता जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, अगर उनके डिपेंडेंट पेरेंट्स हैं या फिर उनके एलिजिबल डॉटर्स हैं और मैक्सिमम तीन डॉटर तक में, यानी कि तीन पुत्रियां तक पहले पचास परसेंट जो भी pension का अमाउंट था उसका फिफ्टी परसेंट दिया जाता था और लेकिन अभी भी फिफ्टी परसेंट है, लेकिन अब ये सोलह हज़ार सात सौ सत्तर से लेके उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये के बीच में दी जाती है। और ये डिपेंड करता है जो ऊपर आप एक दो तीन कैटेगरी की जो देख रहे हैं उनके जो pension का अमाउंट आप यहाँ देख रहे हैं, तो इसके फिफ्टी परसेंट उनके परिवार को यानी कि डॉटर्स को या फिर डिपेंडेंट पेरेंट्स हैं, माता पिता हैं, तो उनको दी जाती है, जो कि सोलह हज़ार सात सौ सत्तर उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास रुपये के बीच में बनता है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि दूसरी सुविधाएँ क्या-क्या दी जाती है। तो आप देख सकते हैं कि स्वतंत्रता सेनानियों, उनकी विधवा जैसे आप विडो है या विधुर विडोअर के लिए एक सहयोगी के साथ उस श्रेणी में आजीवन निःशुल्क रेलवे पास, यानी कि जब तक जीवित रहेंगे तब तक वो यात्रा कर सकते हैं बिना किसी पेमेंट के। और एलिजिबल है दुरंतो में सेकंड थर्ड एसी में, राजधानी, शताब्दी, जनशताब्दी सहित किसी भी गाड़ी में प्रथम श्रेणी या द्वितीय श्रेणी एसी में यात्रा कर सकते हैं निःशुल्क। दूसरी जो आप देख रहे हैं कि स्वतंत्रता सेनानियों और उनके आश्रितों जो उनके डिपेंडेंट हैं को केंद्र सरकार स्वास्थ्य सेवा जिसे सीजीएचएस के नाम से जानते हैं के तहत निःशुल्क चिकित्सा सुविधाएं और लोक उद्यम विभाग के नियंत्रणाधीन सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों जिसे पीएसयू कहते हैं द्वारा चलाए जा रहे अस्पतालों में निःशुल्क चिकित्सा उपचार, यानी कि चाहे वो पीएसयू के क्लिनिक हो, हॉस्पिटल हो या फिर सीजीएचएस के तहत कोई भी हॉस्पिटल हो, उसमें उनका निःशुल्क यानी कि उनको विदाउट पेमेंट मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है, फ्री में दी जाती है, जो शायद सरकारी कर्मचारी को नसीब नहीं होता है। और जो रेलवे की यात्रा की बात है तो ये भी शायद किसी सरकारी कर्मचारी को नसीब नहीं होता है सेवानिवृत्ति के उपरांत। और थर्ड आप देख सकते हैं, यदि व्यवहार हो तो स्थापना प्रभार के बिना और केवल आधे किराए के भुगतान पर टेलीफोन का कनेक्शन, यानी कि टेलीफोन कनेक्शन भी उपलब्ध करवाया जाता है, जिसके लिए उनको हाफ जो रेंट होता है वो पे करना पड़ता है और जो इंस्टॉलेशन का चार्ज होता है वो भी उनको नहीं पे करना पड़ता है। चौथे जो यहाँ पर आप देख रहे हैं फैसिलिटी, जो सार्वजनिक क्षेत्र की तेल विपणन कंपनियों हैं, यानी कि ऑयल मार्केटिंग कंपनी है, कि जो पेट्रोल पंप गैस एजेंसी की जो अलॉटमेंट होता है, पेट्रोल पंप हो या गैस एजेंसी हो, तो इसमें सामान चयन प्रक्रिया में दिव्यांगों यानी कि पीएच, बेहतरीन खिलाड़ियों या स्वतंत्रता सेनानियों के लिए मिश्रित श्रेणी के अंतर्गत चार परसेंट आरक्षण का प्रावधान है। यानी कि जो ये मिक्स्ड कैटेगरी है उसके तहत चार परसेंट आरक्षित किया गया है पेट्रोल पंप और गैस एजेंसी के अलॉटमेंट में। पांचवा देख सकते हैं कि स्वतंत्रता सेनानियों को दिल्ली में सामान्य पुल का रिहायशी आवास समग्र पाँच परसेंट विवेकाधीन कोटे के भीतर स्वतंत्रता सेनानी के जीवन साथी को स्वतंत्रता सेनानी की मृत्यु के पश्चात उस आवास को छह माह की अवधि तक अपने पास रखने की अनुमति दी जाती है। यानी कि दिल्ली में जो जनरल पूल अकोमोडेशन होता है उसमें पाँच परसेंट जो उसमें क्वार्टर्स हैं, फ्लैट्स हैं, जो कि स्वतंत्रता सेनानी के लिए रिजर्व रखा जाता है और उनको अलॉट किया जाता है और उनके जीवन साथी को स्वतंत्रता सेनानी के निधन होने के बाद छः महीने तक रहने की अनुमति होती है, यानी कि छः महीने तक रह सकते हैं। छठी जो सुविधा आप देख रहे हैं, स्वतंत्रता सेनानियों उनके पात्र आश्रितों के लिए नई दिल्ली में ट्रांजिट आवास, निवास एवं भोजन उपलब्ध कराने के लिए एक पूर्ण रूपेण सुसज्जित वृद्धावस्था के अनुकूल स्वतंत्रता सेनानी गृह है। आप जो ओल्ड एज होम टाइप का एक व्यवस्था की गई है ट्रांजिट होम के रूप में, और ये खास करके स्वतंत्रता सेनानी यानी कि फ्रीडम फाइटर या फिर उनके डिपेंडेंट के लिए है, जिस सुविधा जिस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। सातवां जो कैटेगरी देख रहे हैं, उपयुक्त सुविधाओं के अतिरिक्त पूर्व अंडमान स्वतंत्रता सेनानियों उनके जीवन साथी को एक सहयोगी के साथ वर्ष में एक बार अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की मुफ्त हवाई यात्रा की सुविधा प्राप्त करने की भी अनुमति है। यानी कि जो पूर्व अंडमान निकोबार के स्वतंत्रता सेनानी हैं या फिर उनके जीवन साथी हैं तो वो हर साल एक बार फ्लाइट से अंडमान निकोबार की यात्रा कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। जो ये सात तरह की सुविधाएँ आप यहाँ देख रहे हैं, शायद ही किसी सरकारी कर्मचारी को नसीब हो, ये खास करके स्वतंत्रता सेनानियों के लिए ही है। तो दोस्तों, मुझे पूरा विश्वास है कि आपको पूरी जानकारी मिल गई होगी, वीडियो अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, और साथ ही कमेंट सेक्शन में भी लिखकर बताइए कि यह वीडियो कैसा लगा। यह वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।